हेलो फ्रेंٹस, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बिलकुल रेडी मेडสटाईल में पैंट में पॉकिट लगाने का तरीका बताने वाली हूँ इसकी कटिंग और स्टीचिंग दोनों ही बताने वाली हूँ बहुत ही easy और simple सा ये रहता है लगाने का तरीका तो चलिए start करते है start करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल को अभी तक के subscribe नहीं किये तो please कर लिजे ये देखे मैंने pant का जो हमारा front और back side होता है उसके आसन अलग-अलग मैंने joint कर लिए उपर मैंने half inch चोड़ा है उसके उपर मेरी दो इंच का belt या फिर लास्टिक के लिए पट्टी आएंगी तो इस side मुझे जो है pocket चाहिए side में तो pocket के लिए मुझे यहाँ पर एक fabric लेना होंगा इस तरह से दो fabric लेने होंगे सेम कलर के या फिर आप different कलर का लगान चाहिए तो लगा सकते इसके चोड़ाई मैंने 7 इंच लिए और लंबाई यहाँ पर मैंने ले ली है और दूसरा वाला जो है इसके उपर मैंने बराबर से जमाया उपर से भी और side से भी इस तरह आपको बिल्कुल बराबर से जमा लेना है अब यहाँ पर हमें जो है चोड़ाई पे से 4 इंच पे निशान लगा लेना है pocket का इतना चोड़ा निशान लगाने कि आपका हाथ जो है easily अंदर चली जाए और नीचे की तरफ हमें 6 इंच पे निशान लगाने और इस तरह हमें जो है हलका सा curve line यहाँ पर बना लेनी है देखाऊंगा curve line होती है हमारे pocket की अब यहाँ पर हमें जो है सिलाई लगालने बिल्कुल ऐसे ही मैंने उपर जो अलग से कपड़ा लिया है वो उपर की तरफ रखा है और सिलाई लगाई है इस तरह अब यह जो curve line है अगर यहाँ की slant line होंगी तो इसमें कुटका लगाने क के लिए प्रॉब्लम होती है इसलिए हमें कट्स लगाना जरूरी है कट्स लगाने के बाद में अब आपको यह फैब्रिक जो हमने अलग से लिया ता कपड़ा पॉकेट का उसके उपर हमें सिलाई लगानी है अब पर स्टिच लगानी है यहाँ पर ताकि यह अंदर की के लिए हमें से नीचे की तरफ रखना है और यहाँ पर हमें यह एल शेफ में दो साइड सिलाई लगानी है एक पर ओर देख लिए हैं के सिलाई लगाई है मैं पर नीचे सा रेक्टेंगल शेप का ही पॉकिट यूस किया है इसलिए यहाँ पर मैं कोई कर्व लाइन नहीं दूंगी ऐसे ही विल्कुल रेक्टेंगल शेप में हम पॉकिट को सिलाई लगा लेंगे अब कॉर्णर्स पे कट लगाएंगे ताकि इसली हमारी नोक जो है बाहर आ जाए औ और कट लगाने के बाद आप पॉकिट को हम सीधा करेंगे पलटा कर इसकी जो नोक होती है इसे हम किसी भी नीडल की मदद से या फिर आप पैन पैंसिल की मदद से यहाँ पर बाहर निकाल सकते हैं फिनीशिंग के लिए और दूसरी सिलाई हमें इसके उपर से लगानी आप पर स्टिच लगा लिए अपर स्टिच लगाने के बाद में अब हमें जो है पॉकिट को इस तरह से सीधा कर लेना है पिछे की तरफ हमारा जो है कुछ इस तरह बनेगा अब साइड में हमें एक सिलाई लगा लेनी है और उपर की तरफ भी हमें सिलाई लगा कर इसे फिक्स कर लेना है पॉकिट को ताके जब हम उपर बेल्ट लगाए और साइड में जब हम बैक साइड का पैंड का बल्ला जोइन करें तो ये सिलाई इधर उधर फैब्रिक ना हो इसलिए हम ये सिलाई लगा रहे हैं इस तरह हमारा pocket तो attach हो चुक है लेकिन अब हमें इसमें back side का जो पल्ला है हमारा वो join करना है तो ये देखें मैंने back side का भी आपको starting में बता दिया था ये थोड़ा चौड़ा होता है उपर की तरफ से उठा हुआ होता है आसन और दो इंचा हमारा जो ये चौड़ा होता है back side उसका हमने आसन जोड़ लिया है पहले ही जिस तरह हमने front side जोड़ा था अब यहाँ पर जो है हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे अगर आप लोगों को pen की cutting और stitching देखनी है तो मैंने काफी तरीकों से दो तीन तरीकों से pen की cutting stitching डाली है मेरे चैनल का विजिट कीजिए वहाँ जाकर आपको pen की cutting stitching easily मिल जाएंगी प्लास्टिक लगाने का तरीका भी डाला है बेल्ट लगाने का भी तरीका डाला है आपको जो भी प्रॉब्लम हो आप जाकर देख सकते हैं तो यह देखे मैंने यहाँ पर साइड में हमारा जो बैक साइड था वो भी सिलाई लगा के साइड की सिलाई से ज्वाइंड कर लिया पॉकेट हमारी रेदि हो चुकी है अलमॉस्ट इस तरह से पैंट हमारा अलमस्ट रेडि है पॉकेट लग चुकी है अब उपर हमें जो है बेल्ट लगानी है तो इस देखिए मैंने बेल्ट लगाते हुए लास्टिक लगा लिए पूरी राउंड में आप चाहे तो फ्रेंट में बेल्ट करके पीछे सिर्फ लास्टिक कर सकते यह हमारा पैंट का पॉकेट बिल्कुल रेडी है बहुत सुन्दर इजी आसान तरीके से लगा अच्छी लगियो वीडियो तो लाइक शेर कीजी थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग मैं वीडियो एंड बाबाई